Welcome to Studykar. दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे weekly current affairs को, जिसमें हम 26 अगस्त से 31 अगस्त 2024 तक के मोस्ट important current affairs के क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखेगा। अगर आप पहली बार आए हैं तो उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आदिवासी ज्ञान केंद्र कानू किस राज्य में स्थापित किया गया है? आंसर हो जाएगा इसका कर्नाटक। तो कर्नाटक राज्य में एक आदिवासी ज्ञान केंद्र स्थापित किया गया है जिसका नाम रखा गया है कानू। तो ये कर्नाटक में कहां पर स्थापित किया गया है? तो कर्नाटक में जो बी आर हिल्स है या जो बी आर पहाड़ियां हैं वहां पर इसको स्थापित किया गया है। कानू का मतलब होता है सदाबहार जंगल। इस आदिवासी ज्ञान केंद्र के माध्यम से आदिवासियों के इतिहास, संस्कृति और रीति रिवाजों के बारे में जानकारी प्रदान की जाएगी। अगला क्वेश्चन है, क्रिकेटर शिखर धवन ने संन्यास ले लिया है। उन्होंने भारत के लिए कितने वनडे मैच खेले हैं? तो उन्होंने एक सौ सड़सठ वनडे मैच खेले हैं भारत के लिए। उन्होंने सैंतीस टेस्ट और अड़सठ टी ट्वेंटी मैच भी खेले हैं इंडिया के लिए। और उन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट में लगभग दस हजार आठ सौ सड़सठ रन बनाए हैं और उन्होंने अपने कैरियर में सत्रह शतक और उनतालीस अर्धशतक बनाए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में कितने नए जिले बनाने की घोषणा की गई है? आंसर हो जाएगा पांच। तो लद्दाख में पांच और नए जिले बनाए जाएंगे जिनका नाम होगा जांस्कर, द्रास, साम, नुब्रा और चांगथांग। तो ये पांच नए जिले बनाए गए हैं। दो जिले पहले से थे लद्दाख में, लेह और कारगिल। इस प्रकार से लद्दाख में अब जिलों की संख्या सात हो गई है। आपको याद रखना है कि दो हज़ार उन्नीस में लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था। अगला क्वेश्चन है, तेगबीर सिंह का संबंध किस राज्य से है जो माउंट किलिमंजारो पर चढ़ने वाले एशिया के सबसे कम उम्र के बच्चे बने हैं? आंसर हो जाएगा पंजाब। तो पंजाब के रोपड़ के रहने वाले हैं तेगबीर सिंह, उनकी उम्र पांच वर्ष है। तो उन्होंने अभी हाल ही में माउंट किलिमंजारो पर चढ़ाई पूरी की है। इस प्रकार से वो एशिया के सबसे कम उम्र के बच्चे बने हैं जिन्होंने किलिमंजारो पर चढ़ाई पूरी की है। माउंट किलिमंजारो की बात करें तो यह अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है और यह तंजानिया देश में है। इसकी ऊंचाई है पांच हजार आठ सौ पंचानबे मीटर। अगला क्वेश्चन है, आईसीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा इसका जय शाह। तो आईसीसी के नए अध्यक्ष बने हैं जय शाह। उन्हें निर्विरोध अध्यक्ष चुना गया है आईसीसी का। आईसीसी का मतलब क्या होता है? International cricket council. इसकी स्थापना 15 जून 1909 को की गई थी। दुबई में इसका हेडक्वार्टर है। अध्यक्ष हैं जय शाह और सीईओ कौन है? जियोफ एलार्डिस। अगला क्वेश्चन है, आईटीबीपी के अतिरिक्त महानिदेशक कौन बने हैं? तो संजीव रैना अभी हाल ही में आईटीबीपी के अतिरिक्त महानिदेशक बने हैं। आईटीबीपी का मतलब होता है इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस यानी आईटीबीपी। आईटीबीपी की स्थापना उन्नीस सौ बासठ में की गई थी और इसका मुख्य कार्य पर्वतीय युद्ध को संभालना होता है और भारत का जो पर्वतीय सीमा है उसकी रक्षा करने का काम किसका होता है? आईटीबीपी का। इसके वर्तमान में महानिदेशक कौन है? राहुल रसगोत्रा।
अगला क्वेश्चन है, रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और सीईओ कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सतीश कुमार। तो सतीश कुमार को अभी हाल ही में रेलवे बोर्ड का अध्यक्ष और सीईओ नियुक्त किया गया है। उन्होंने जया वर्मा सिन्हा का स्थान लिया है। और दोस्तों आपको याद रखना है कि सतीश कुमार का कार्यकाल 1 सितंबर से शुरू होगा। अगला क्वेश्चन है, पैरालंपिक गेम्स 2024 की शुरुआत किस शहर में हुई है? आंसर हो जाएगा पेरिस में। तो फ्रांस की राजधानी पेरिस में पैरालंपिक गेम्स 2024 की शुरुआत हुई है। इसका आयोजन 28 अगस्त से 8 सितंबर 2024 तक किया जाएगा। इस बार इसका सातवां संस्करण आयोजित किया जा रहा है। मोटो क्या है? गेम्स वाइड ओपन। और इसमें कितने इवेंट आयोजित किए जाएंगे? पांच सौ उनचास। बाईस खेलों में ये पांच सौ उनचास इवेंट आयोजित किए जाएंगे। शुभंकर क्या है? Olympic freeze. Bharat की तरफ से कितने खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया है? चौरासी खिलाड़ियों ने। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। अच्छा, 2024 की थीम क्या है? शांतिपूर्ण और समावेशी समाजों को बढ़ावा देने के लिए खेल, यानी sports to promote peaceful and inclusive societies. तो ये थीम आप नोट कर लें। और आपको याद रखना है कि राष्ट्रीय खेल दिवस मेजर ध्यानचंद जी की जयंती पर मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ के महानिदेशक कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा दलजीत सिंह चौधरी। तो दलजीत सिंह चौधरी बीएसएफ के महानिदेशक बनाए गए हैं और वो 30 नवंबर 2025 तक इस पद पर रहेंगे। बीएसएफ की स्थापना 1 दिसंबर 1965 को की गई थी। और दोस्तों आपको याद रखना है कि इसका सिद्धांत क्या है? जीवन पर्यंत कर्तव्य। और इसका काम होता है पाकिस्तान और बांग्लादेश के साथ जो भारत की सीमा लगती है उसकी रक्षा करना। पेरिस पैरालंपिक 2024 में अवनी लेखरा ने कौन सा मेडल जीता है? तो उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। दोस्तों अवनी लेखरा ने women's 10 metre air rifle shooting की एस एच वन कैटेगरी में गोल्ड मेडल हासिल किया है और उनका स्कोर कितना रहा है? दो सौ उनचास दशमलव सात का, यानी कि ये एक पैरालंपिक रिकॉर्ड भी उन्होंने बनाया है। और इसी प्रतियोगिता में यानी इसी इवेंट में भारत की जो मोना अग्रवाल हैं उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। अवनी लेखरा और मोना अग्रवाल का संबंध किस राज्य से है? राजस्थान से। अगला क्वेश्चन है, बिहार के सीएम नीतीश कुमार ने कहां खेल विश्वविद्यालय का उद्घाटन किया है? आंसर हो जाएगा राजगीर। तो चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने राजगीर में एक खेल विश्वविद्यालय का उद्घाटन किया है। यहाँ पर एक आधुनिक खेल एकेडमी, खेल परिसर और खेल विश्वविद्यालय बनाया गया है। और दोस्तों यहाँ पर एक छोटा सा अस्पताल भी है, 24 बिस्तरों वाला, जिसमें खिलाड़ियों को अगर चोट आती है तो उनका इलाज वहां पर किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, भारत ने अपना पहला दोबारा इस्तेमाल होने वाला हाइब्रिड रॉकेट लॉन्च किया है। इस रॉकेट का नाम क्या है? तो इसका नाम है रूमी फर्स्ट।
तो दोस्तों, भारत का पहला दोबारा इस्तेमाल होने वाला रॉकेट कौन है? रूमी फर्स्ट। इसको आप नोट जरूर करिएगा। इसको डेवलप किसने किया है? स्पेस जोन इंडिया और मार्टिन ग्रुप ने, और इसको चेन्नई के थिरुविंधई से लॉन्च किया गया था। और रूमी मिशन का नेतृत्व किसने किया था? आनंद मेगालिंगम ने, जो कि स्पेस जोन के संस्थापक हैं। अगला क्वेश्चन है, यूनिफाइड पेंशन स्कीम कब से लागू की जाएगी? तो 1 अप्रैल 2025 से यूनिफाइड पेंशन स्कीम लागू की जाएगी। तो केंद्र सरकार ने न्यू पेंशन स्कीम के तहत यूनिफाइड पेंशन स्कीम को लागू करने का ऐलान किया है। ये स्कीम 1 अप्रैल 2025 से लागू की जाएगी। इसके तहत 23 लाख केंद्रीय कर्मचारियों को फायदा मिलेगा और यूपीएस के तहत जो कर्मचारी हैं उन्हें रिटायरमेंट के बाद सुनिश्चित वेतन दी जाएगी। अगला क्वेश्चन है, एशियाई महिला एकल अंडर 15 बैडमिंटन चैंपियनशिप खिताब जीतने वाली तीसरी भारतीय महिला कौन बनी है? उनका नाम है तन्वी पत्री। तो बैडमिंटन एशिया अंडर 17 और अंडर 15 जूनियर चैंपियनशिप 2024 का आयोजन चाइना में किया गया है। तो उसमें ओडिशा की जो तन्वी पत्री हैं उन्होंने एशियाई महिला एकल अंडर 15 बैडमिंटन चैंपियनशिप का खिताब जीता है। इस प्रकार से वह अंडर 15 एकल खिताब जीतने वाली तीसरी भारतीय महिला खिलाड़ी बनी है। और दोस्तों, जो अंडर 17 वाली प्रतियोगिता थी उसमें ज्ञान दत्तू ने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है। अगला क्वेश्चन है, वामपंथी उग्रवाद प्रभावित 7 राज्यों की बैठक कहां आयोजित की गई है? तो यह रायपुर में आयोजित की गई है। दोस्तों, इस बैठक में छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, झारखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, ओडिशा और तेलंगाना राज्यों ने हिस्सा लिया था और इसकी अध्यक्षता की थी केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने। मुख्यमंत्री सुख शिक्षा योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो यह योजना हिमाचल प्रदेश में शुरू की गई है और इस योजना का मुख्य उद्देश्य है सामाजिक और आर्थिक रूप से कमजोर महिलाओं और विकलांग बच्चों के अभिभावकों को उनके बच्चों की शिक्षा और कल्याण को सक्षम करने के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करना। अगला क्वेश्चन है, 24वां अंतर्राष्ट्रीय मदर टेरेसा पुरस्कार समारोह कहाँ आयोजित किया गया है? तो यह आयोजित किया गया है दुबई में। तो दोस्तों, 24वां अंतर्राष्ट्रीय मदर टेरेसा पुरस्कार समारोह दुबई में आयोजित किया गया है और 26 अगस्त 2024 को यह समारोह आयोजित किया गया था, जब मदर टेरेसा की 114वीं जयंती मनाई गई थी। अगला क्वेश्चन है, भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड के द्वारा हिलकोल बीबीवी 131 को लॉन्च किया गया है। यह किस रोग की वैक्सीन है? तो यह हैजा रोग की वैक्सीन है और इसको बनाया किसने है? भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड ने। हैजा की बात हुई है तो दोस्तों यह विब्रियो कॉलेरा नामक बैक्टीरिया के कारण होता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी एनएसजी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा वी श्रीनिवासन। तो वी श्रीनिवासन अभी हाल ही में एनएसजी के महानिदेशक बनाए गए हैं और उन्होंने नलिन प्रभात का स्थान लिया है।
बात करते हैं एनएसजी की, तो इसे नेशनल सिक्योरिटी गार्ड बोला जाता है। इसकी स्थापना 22 सितंबर 1986 को की गई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और यह एक आतंकवाद विरोधी यूनिट। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में मुस्लिम शादी और तलाक का रजिस्ट्रेशन अनिवार्य कर दिया गया है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा असम। तो असम राज्य में अब मुस्लिम शादी और तलाक का रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य होगा, क्योंकि असम में Assam Muslim marriage and divorce registration act 1935 रद्द कर दिया गया है और अब एक नया एक्ट आया है, नया बिल आया है जिसका नाम है Assam compulsory registration of Muslim marriage and divorce bill. ठीक है, तो इसके तहत अब शादी और तलाक का रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत की दूसरी परमाणु मिसाइल पनडुब्बी कौन है जिसे हाल ही में नौसेना में कमीशन किया गया है? तो उसका नाम है आईएनएस अरिघात। तो दोस्तों भारत की दूसरी परमाणु मिसाइल पनडुब्बी का क्या नाम है? आईएनएस अरिघात। इसे एस थ्री के नाम से भी जाना जाता है। तो भारत में अब तीन परमाणु पनडुब्बियां हो गई हैं। इनमें से पहला नाम है आईएनएस अरिहंत, दूसरा नाम है आईएनएस अरिघात और तीसरा नाम है एस फोर। अगला क्वेश्चन है, धुलीखेल किस देश का पहला डब्ल्यू एच ओ से मान्यता प्राप्त स्वस्थ शहर बन गया है? आंसर हो जाएगा नेपाल। तो धुलीखेल नेपाल का पहला स्वस्थ शहर बन गया है जिसको डब्ल्यू एच ओ के द्वारा मान्यता प्रदान की गई है और यह एशिया का दूसरा सबसे स्वस्थ शहर घोषित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन में भारत की ओर से किसने हिस्सा लिया था? अजीत डोभाल ने। तो भारत के एनएसए अजीत डोभाल ने कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन 2024 में अभी हिस्सा लिया था और यह सम्मेलन श्रीलंका की कैपिटल कोलंबो में किया गया है। कोलंबो सुरक्षा कॉन्क्लेव की अगर हम बात करें तो यह 2011 में गठित किया गया था। इसके पांच मेंबर हैं, बांग्लादेश, भारत, मॉरिशस, मालदीव और श्रीलंका। और यह एक समुद्री सुरक्षा समूह है, यानी कि समुद्र में सुरक्षा करने के लिए यह समूह बनाया गया है। सेशेल्स इसका पर्यवेक्षक देश है और सचिवालय इसका कोलंबो श्रीलंका में है। अगला क्वेश्चन है, सुभद्रा योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो यह योजना ओडिशा राज्य में शुरू की गई है। इस योजना के माध्यम से महिलाओं को एक वर्ष में दो किस्तों में दस हजार रुपए प्रदान किए जाएंगे। तो पांच सालों में कुल पचास हजार रुपए प्रदान किए जाएंगे महिलाओं को ओडिशा में सुभद्रा योजना के तहत। अगला क्वेश्चन है, भारत ने किस देश को दस भीष्म क्यूब्स प्रदान किए हैं? आंसर हो जाएगा यूक्रेन। तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी यूक्रेन की अभी यात्रा पर गए थे, तो उन्होंने दस भीष्म क्यूब प्रदान किए हैं किसको? यूक्रेन को। और ये जो भीष्म क्यूब है यह एक पोर्टेबल हॉस्पिटल है, यानी इनको एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से ले जाया जा सकता है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा शुरू की गई विज्ञान धारा योजना की अवधि कितनी है? तो उसकी अवधि है पांच वर्ष की। तो दोस्तों विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा तीन केंद्रीय योजनाओं को मिलाकर के एक नई योजना बनाई गई है जिसका नाम है विज्ञान धारा योजना। यह योजना 2021-22 से 2025-26 तक है।
अगला क्वेश्चन है, यूनिफाइड पेंशन स्कीम यानी यूपीएस लागू करने वाला पहला राज्य कौन बना है? आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र ने अभी हाल ही में यूनिफाइड पेंशन स्कीम को लागू किया है। इस प्रकार से वह यूपीएस लागू करने वाला पहला राज्य बन गया है। दूसरी भारत सिंगापुर मंत्री स्तरीय गोलमेज बैठक कहाँ आयोजित की गई है? तो यह सिंगापुर में आयोजित की गई है। दोस्तों, पहली बैठक 2022 में नई दिल्ली में आयोजित की गई थी। तो इस सिंगापुर में ये जो बैठक आयोजित की गई है उसमें निर्मला सीतारमण, डॉक्टर एस जयशंकर, पीयूष गोयल और अश्विनी वैष्णव ने हिस्सा लिया था। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में पहली बार मिथुन, जो कि एक प्रकार का पशु है, उसकी खोज की गई है? आंसर हो जाएगा असम। तो असम राज्य में मिथुन की खोज की गई है, यानी पहली बार इसका रजिस्ट्रेशन वहां पर किया गया है। और आपको याद रखना है कि मिथुन अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड का राज्य पशु है और यह मिजोरम और मणिपुर के कुछ हिस्सों में भी पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, टाइफून सानसान ने किस देश को प्रभावित किया है? तो अभी हाल ही में एक तूफान आया था जिसका नाम है सानसान, तो यह जापान देश में आया था और इसने जापान को प्रभावित किया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में स्पाइस्ड योजना किसके द्वारा शुरू की गई है? तो भारतीय मसाला बोर्ड के द्वारा स्पाइस्ड योजना शुरू की गई है, जिसका उद्देश्य क्या है? इलायची की उत्पादकता में सुधार करना और निर्यात के लिए मसालों की गुणवत्ता को बढ़ाना और मसालों के निर्यात को बढ़ाना। दोस्तों, भारतीय मसाला बोर्ड की स्थापना उन्नीस सौ सतासी में की गई थी और इसका मुख्यालय कोच्चि, केरल में है। अगला क्वेश्चन है, इकसठवीं राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप किसने जीती है? आंसर हो जाएगा कार्तिक वेंकट रमन ने। तो कार्तिक वेंकट रमन ने अभी हाल ही में इकसठवीं राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप जीती है। इसका आयोजन गुड़गांव, हरियाणा में किया गया था। अगला क्वेश्चन है, 28 अगस्त 2024 को प्रधानमंत्री जनधन योजना की कितने वर्ष पूरे हो गए हैं? तो 10 वर्ष पूरे हो गए हैं। आपको याद रखना है कि प्रधानमंत्री जनधन योजना की शुरुआत 28 अगस्त 2014 को हुई थी और इसका स्लोगन क्या था? मेरा खाता भाग्य विधाता। दोस्तों, इस योजना का उद्देश्य था उन वयस्कों का बैंक खाता खुलवाना जिनका कोई खाता नहीं था। अगला क्वेश्चन है, पैरालंपिक खेलों के ट्रैक इवेंट में कोई मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला एथलीट कौन बनी है? तो उनका नाम है प्रीति पाल। दोस्तों, प्रीति पाल ने पैरालंपिक गेम्स 2024 में ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है। तो उन्होंने महिलाओं की 100 मीटर टी थर्टी फाइव कैटेगरी में ये जीत हासिल की है। उन्होंने कौन सा मेडल जीता है? ब्रॉन्ज मेडल जीता है। अगला क्वेश्चन है, पीएम मोदी ने किस राज्य में वधावन पोर्ट परियोजना की आधारशिला रखी है? आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र में एक नया पोर्ट बनाया जाएगा जिसका नाम होगा वधावन पोर्ट, और इसके लिए जो परियोजना तैयार की गई है वो लगभग छिहत्तर हजार करोड़ रुपए की परियोजना तैयार की गई है। अगला क्वेश्चन है, एनसीईआरटी और शिक्षा मंत्रालय ने कौन सी ई मैगजीन को लॉन्च किया है? तो अभी हाल ही में सपनों की उड़ान नामक ई मैगजीन को लॉन्च किया गया है एनसीईआरटी और शिक्षा मंत्रालय के द्वारा। अच्छा, एनसीईआरटी का मतलब क्या होता है? National Council of Educational Research and Training. अगला क्वेश्चन है, दीनदयाल स्पर्श योजना केंद्र सरकार के किस विभाग के द्वारा स्टार्ट की गई है?
तो यह स्टार्ट की गई है डाक विभाग के द्वारा। तो भारतीय डाक विभाग ने दीनदयाल स्पर्श योजना की शुरुआत अभी हाल ही में की है और इसका उद्देश्य है देश भर के स्कूली छात्रों के बीच डाक टिकट संग्रह को बढ़ावा देना। अगला क्वेश्चन है, नैस्कॉम के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा सिंधु गंगाधरन को। तो सिंधु गंगाधरन अभी हाल ही में नैस्कॉम की अध्यक्ष नियुक्त की गई हैं। नैस्कॉम का अर्थ क्या होता है? National Association of Software and Service Companies. और आपको याद रखना है कि नैस्कॉम की स्थापना 1988 में की गई थी। इसकी मेंबर कितनी कंपनियां हैं? 3000 से अधिक। संस्थापक हैं नंदन नीलेकणी और देवांग मेहता और इसका मुख्यालय है नोएडा, नई दिल्ली में। तो जो टेक्नोलॉजी से जुड़ी हुई कंपनियां हैं वो इसकी मेंबर होती हैं। अगला क्वेश्चन है, श्री कृष्ण गमन पथ का निर्माण किस राज्य में किया जाएगा? आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश और राजस्थान में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो मध्य प्रदेश और राजस्थान में श्री कृष्ण गमन पथ का निर्माण किया जाएगा। तो राजस्थान के मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा ने अभी हाल ही में ये घोषणा की है कि मध्य प्रदेश और राजस्थान दोनों राज्य मिलकर के श्री कृष्ण गमन पथ बनाएंगे। तो इसमें भगवान श्री कृष्ण से जुड़े हुए जितने भी स्थल हैं उनको डेवलप किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मौरो विएरा किस देश के विदेश मंत्री हैं जो भारत की यात्रा पर आए हुए थे? आंसर हो जाएगा ब्राजील। तो ब्राजील के जो विदेश मंत्री हैं मौरो विएरा, वो अभी हाल ही में भारत की यात्रा पर आए थे। अगला क्वेश्चन है, एशियाई सर्फिंग चैंपियनशिप 2024 में भारतीय पुरुष टीम ने कौन सा मेडल जीता है? तो भारतीय पुरुष टीम ने सिल्वर मेडल जीता है। दोस्तों, जो एशियाई सर्फिंग चैंपियनशिप 2024 है इसका आयोजन मालदीव में किया गया था। तो भारत ने सिल्वर मेडल और जापान ने गोल्ड मेडल हासिल किया है। अगला क्वेश्चन है, भारत किस देश से तिहत्तर हजार सिग सौ असॉल्ट राइफल खरीदेगा? आंसर हो जाएगा अमेरिका। तो अमेरिका से अब भारत तिहत्तर हजार सिग सौ असॉल्ट राइफल खरीदेगा। केंद्र सरकार के द्वारा कितने औद्योगिक स्मार्ट शहर तैयार किए जाएंगे? आंसर हो जाएगा 12। तो अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने 9 राज्यों में 12 औद्योगिक स्मार्ट शहर तैयार करने की घोषणा की है। इसके अलावा 10 राज्यों में 6 कॉरिडोर भी बनाए जाएंगे और इस पूरे प्रोजेक्ट की लागत होगी 28,602 करोड़। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सीआईएसएफ के महानिदेशक कौन बने हैं? तो आर एस भट्टी अभी हाल ही में सीआईएसएफ के महानिदेशक बने हैं। दोस्तों, सीआईएसएफ की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी और इसका काम होता है भारत के जो अति संवेदनशील इलाके हैं जैसे एयरपोर्ट और जो हमारे परमाणु ऊर्जा संयंत्र हैं, बंदरगाह हैं, उनकी रक्षा करना। इसका आदर्श वाक्य सुरक्षा और रक्षा, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में लखनऊ मंडल के कितने रेलवे स्टेशनों का नाम बदला गया है? आंसर हो जाएगा 8। तो अभी हाल ही में उत्तर रेलवे के लखनऊ मंडल के 8 रेलवे स्टेशनों का नाम बदला गया है, जिसमें कासिमपुर हाल्ट का नाम जायद सिटी रेलवे स्टेशन, जायस का नाम गुरु गोरखनाथ धाम रेलवे स्टेशन, मिसरौली का नाम मां कालिकन धाम रेलवे स्टेशन, वनी का नाम स्वामी परमहंस रेलवे स्टेशन, अकबरगंज का नाम मां अरोहवा भवानी धाम रेलवे स्टेशन, फुर्सतगंज का नाम तपेश्वर धाम रेलवे स्टेशन और वारिसगंज हाल्ट का नाम अमर शहीद भाले सुल्तान रेलवे स्टेशन किया गया है और निहालगढ़ का नाम महाराजा बिजली पासी रेलवे स्टेशन किया गया है। पेरिस पैरालंपिक 2024 में मनीष नरवाल ने कौन सा मेडल जीता है? तो उन्होंने सिल्वर मेडल जीता है। तो मनीष नरवाल ने मेंस 10 मीटर एयर पिस्टल की एस एच वन कैटेगरी में सिल्वर मेडल हासिल किया है और आपको याद रखना है कि उन्हें 2020 में अर्जुन अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था और उनका संबंध किस राज्य से है? हरियाणा राज्य से। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सी बॉक्स पोर्टल किसने लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा अन्नपूर्णा देवी ने। तो भारत सरकार में महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं अन्नपूर्णा देवी, तो उन्होंने अभी हाल ही में सी बॉक्स पोर्टल लॉन्च किया है, जिसका उद्देश्य है महिलाओं के लिए कार्य स्थलों को सुरक्षित बनाना। यानी कि जो महिलाएं ऑफिस या फिर किसी हॉस्पिटल या फिर कहीं भी काम करती हैं तो अगर उनके साथ किसी भी प्रकार का उत्पीड़न होता है तो वो इस पोर्टल के माध्यम से अपनी शिकायत दर्ज करा सकती हैं। अगला क्वेश्चन है, लखपति दीदी सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? आंसर हो जाएगा जलगांव महाराष्ट्र में। तो लखपति दीदी सम्मेलन अभी हाल ही में जलगांव महाराष्ट्र में आयोजित किया गया है। तो इसमें 11 लाख नई लखपति दीदियों को सम्मानित किया गया है। दोस्तों, लखपति दीदी योजना क्या है? तो 15 अगस्त 2023 को प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा लखपति दीदी योजना की घोषणा की गई थी और इसका लक्ष्य है 3 करोड़ लखपति दीदी बनाना। इस योजना के माध्यम से महिलाओं को पहले स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम में ट्रेनिंग दी जाती है, फिर बिना ब्याज के 1 से 5 लाख रुपए तक का लोन प्रदान किया जाता है। आशा शर्मा का निधन हो गया है, वह कौन थी? तो वह एक अभिनेत्री थी, तो उनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। तो इन्होंने पॉपुलर टीवी शो कुमकुम भाग्य और फिल्म आदि पुरुष में भी काम किया हुआ है। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित मंकी पॉक्स आरटीपीसीआर किट किसने लॉन्च की है? आंसर हो जाएगा मेडटेक जोन ने। तो मेडटेक जोन नामक कंपनी ने अभी हाल ही में मंकी पॉक्स के लिए एक आरटीपीसीआर किट को लॉन्च किया है। दोस्तों, इस आरटीपीसीआर किट के माध्यम से मंकी पॉक्स के वायरस की पहचान की जा सकती है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने आत्मघाती ड्रोन का अनावरण किया है? आंसर हो जाएगा उत्तर कोरिया। तो उत्तर कोरिया देश के द्वारा एक आत्मघाती ड्रोन बनाया गया है, जिसका परीक्षण अभी हाल ही में किया गया है। उत्तर कोरिया की राजधानी क्या है? प्योंगयांग। करेंसी है कोरियाई पीपुल्स वॉन और यहाँ के लीडर हैं किम जोंग उन। अगला क्वेश्चन है, यूनिफाइड लैंडिंग इंटरफेस किसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा?
आंसर हो जाएगा आरबीआई। तो आरबीआई के द्वारा एक नई स्कीम लॉन्च की जाने वाली है नेशनल लेवल पर, उसका नाम है यूनिफाइड लैंडिंग इंटरफेस। तो इसके माध्यम से अब लोन आसानी से मिल सकेगा। जिस प्रकार से आप यूपीआई के माध्यम से पेमेंट करते हैं, यानी कि एक पिन डालते हैं और आपका पेमेंट हो जाता है, उसी प्रकार से एक पिन के माध्यम से अब आपको लोन भी मिल सकेगा यूएलआई के माध्यम से। अगला क्वेश्चन है, अंडर 17 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में भारतीय पहलवानों ने कितने मेडल जीते हैं? आंसर हो जाएगा 10 मेडल। तो जो अभी हाल ही में अंडर 17 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप आयोजित की गई है, ये जॉर्डन देश में आयोजित की गई है और इसमें भारत ने 10 मेडल जीते हैं, जिसमें से 5 गोल्ड, 1 सिल्वर और 4 ब्रॉन्ज मेडल हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में लड़कियों की शादी की न्यूनतम आयु 21 साल करने के लिए विधेयक पास हो गया है? आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश में अब जो लड़कियों की शादी है वो 18 साल की बजाय अब 21 साल में होगी। तो इसके लिए एक विधेयक पास किया गया है हिमाचल प्रदेश की विधानसभा। अगला क्वेश्चन है, विश्व जल सप्ताह 2024 का आयोजन कब से कब तक किया गया है? इसका आयोजन 25 से 29 अगस्त तक किया गया है, ठीक है। और स्टॉकहोम इंटरनेशनल वाटर इंस्टीट्यूट के द्वारा यह सप्ताह आयोजित किया गया है। 2024 की थीम है सीमाओं को जोड़ना, शांतिपूर्ण और टिकाऊ भविष्य के लिए जल। जोसेफ परेरा नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के तहत नागरिकता प्राप्त करने वाले किस राज्य के पहले व्यक्ति बने हैं? तो वह गोवा राज्य के पहले व्यक्ति बने हैं। अगला क्वेश्चन है, अंडर 20 सैफ फुटबॉल चैंपियनशिप 2024 का टाइटल किसने जीता है? आंसर हो जाएगा बांग्लादेश ने। तो बांग्लादेश ने नेपाल को हरा करके यह खिताब हासिल किया है और यह प्रतियोगिता नेपाल में ही आयोजित की गई थी। हुरुन इंडिया रिच लिस्ट 2024 के अनुसार सबसे धनवान फैमिली कौन बनी है? आंसर हो जाएगा गौतम अडानी एंड फैमिली। तो पहले स्थान पर गौतम अडानी एंड फैमिली है, दूसरे पर मुकेश अंबानी, तीसरे स्थान पर शिव नादार एंड फैमिली, तीसरे चौथे स्थान पर साइरस एस पूनावाला और पांचवें स्थान पर दिलीप संघवी और छठे स्थान पर कुमार मंगलम बिरला एंड फैमिली है। अगला क्वेश्चन है, एससीओ के council of heads of government की बैठक 15-16 अक्टूबर को किस देश में होगी? तो यह कहां पर होने वाली है? पाकिस्तान में। इसके लिए प्राइम मिनिस्टर मोदी जी को भी आमंत्रित किया गया है। तो दोस्तों ये थे weekly current affairs के क्वेश्चन, आप इन्हें नोट कर लें। और अगस्त 2024 के current affairs की Ebook को लॉन्च कर दिया गया है ऐप पर। तो ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो वहां से आप इसको इंस्टॉल कर लें। जैसे ही आप Ebook वाले ऑप्शन पर जाएंगे तो आपको Monthly Current Affairs की Ebook मिल जाएगी। तो अगस्त 2024 की Ebook लॉन्च कर दी गई है, इसको आप बहुत ही आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अब आपके लिए क्वेश्चन है जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। आपको बताना है कि राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है। जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।
और आप ऐप को डाउनलोड कर लें, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो ऐप पर आपको पेड कोर्स मिल जाएगा, ई बुक मिल जाएगी, Test Series और daily current affairs की Pdf, टेस्ट पास, ये सभी मिल जाएगा। टेस्ट पास में क्या है तो भारत में जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम आयोजित किए जाते हैं उन सभी के लिए टेस्ट हैं। तो यहाँ पर आपको 3000 से अधिक टेस्ट मिल जाएंगे, जिसकी वैलिडिटी होगी एक वर्ष की। तो आप इन सभी टेस्ट को प्राप्त कर सकते हैं ऐप पर। आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें, उसके लिए आपको टेलीग्राम पर जाना है और Studykar ऑफिशियल सर्च करना है तो चैनल मिल जाएगा, उसे ज्वाइन हो जाएंगे तो आपको Pdf भी मिल जाएगा। Ebook वाले ऑप्शन पर जाएंगे तो Monthly Current Affairs और yearly current affairs, half yearly current affairs के अलावा जीके की Ebook भी मिल जाएगी, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, ऐप पर daily current affairs का टेस्ट आयोजित किया जाता है, तो उस टेस्ट को भी आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। तो जैसे ही Test Series वाले ऑप्शन पर जाएंगे तो आपको ये टेस्ट मिल जाएगा। और जनवरी 2024 से अगस्त 2024 तक के current affairs की Ebook भी ऐप पर मिल जाएगी, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। आप हमारे व्हाट्सएप चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। इसके अलावा आप हमारे इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।